अस्सलाम Pool To UHS Official team here. Sir students, आप में से कुछ बच्चों के ना मैसेजेस आए हुए थे कि सर आप ना ये जो आपकी बुक है Daha Medical Physiology, तो आप इस पे एक रिव्यू वीडियो बना के दें ताकि हमें आइडिया हो कि बुक किस तरह से है और हमारे लिए कितनी हेल्पफुल है और हमें इसका आइडिया हो सके। तो मैंने सोचा चलें आपको इस पे एक वीडियो बना के दे देते हैं ताकि आपका भी फ़ायदा हो और आपको भी पता हो कि इस बुक में है क्या, इस बुक के फ़ीचर्स क्या हैं। तो आप में से चैनल को जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया स्टूडेंट्स, तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं वो आपको मिलती रहें। तो स्टूडेंट्स आज हम बात कर लेते हैं, अगर हम बात करते हैं इसकी Daha Medical Physiology के बारे में, तो ये एक इस तरह की बुक है जिसमें आप गैटन जो आपकी रिकमेंडेड बुक है, गेनांग है, एल शेरवुड है, जे पी है, इन चार बुक से इसमें से कंटेंट लेके इसको एक बाइंड किया गया है। इसके साथ साथ इसके अलावा ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ इन बुक्स को ही ज़्यादा फॉलो किया गया है। इसमें स्टूडेंट्स काफ़ी सारे ऐसी चीज़ें भी ऐड की गई हैं जो आपको क्वेश्चंस में तो आती हैं लेकिन इस इन बुक्स में नहीं मिलती थी, वो उनको असेम मिलती ज़रूर थी लेकिन असेंबल्ड फॉर्म में नहीं थी। तो स्टूडेंट्स इसमें हमने असेंबल्ड फॉर्म में एक बुक इस तरह से तैयार की है। ये बुक आप कम, ये पूरी की पूरी कंप्लीट एंड कंसाइज्ड बुक है all medical universities professional exams के लिए। ये किसी यूनिवर्सिटी के लिए स्पेसिफिक नहीं है। ये इस तरह की बुक है जिस तरह से फिरदौस मार्केट में आपने देखा होगा कि फिरदौस फिजियोलॉजी के नाम से बुक है, लेकिन उसमें कोई Diagrams कुछ भी नहीं है, लेकिन फॉलो किया जाता है उसको क्योंकि वो बुक अच्छी लिखी हुई है। मैं ये नहीं कहता कि वो बुक अच्छी नहीं लिखी हुई, लेकिन उसमें यह है कि सिर्फ थोड़े से ड्रॉबैक्स थे कि उसमें ना Diagrams नहीं थी और टॉपिक कुछ ज़्यादा ही शार्ट करके लिखे गए थे, जिससे हमारे यूनिवर्सिटी क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं हो रही थी, हमारे एम सी क्यूज़ के अटैम्प्ट नहीं होते थे वहाँ से। तो स्टूडेंट्स इसकी ही खातिर हमने इस पे काम किया है, जिसमें आपको इस बुक के फ़ीचर्स में सबसे ज़्यादा जो चीज़ अच्छी मिलेगी वो ये है कि एम सी क्यूज़ हैं इसके अंदर, वाइवा के क्वेश्चंस भी ऐड हैं, इसके अलावा फ़्लो चार्ट्स ऐड हैं और साथ Diagrams भी ऐड हैं। तो स्टूडेंट्स आज हम बात कर लेते हैं कि इसमें क्या क्या इसके कौन कौन से टॉपिक्स ऐड किए गए हैं। तो ये जो स्टूडेंट्स ये आपको पहले बता दूं कि ये book first year MBBS, BDS, DPT और second year MBBS, BDS और DPT के स्टूडेंट्स यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा नर्सिंग स्टूडेंट्स भी यूज़ कर सकते हैं, अलाइड हेल्थ साइंसेस के भी स्टूडेंट्स इसको यूज़ कर सकते हैं और D.Pharm के स्टूडेंट्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट एंड कंप्लीट बुक है स्टूडेंट्स, तो आपने इसको आपने देखना है और बहुत अच्छी लिखी हुई है बुक। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम इसकी पेज क्वालिटी की बात करें तो इसकी पेज क्वालिटी बहुत अच्छी है स्टूडेंट्स इसमें। और इसके अलावा कलर्ड बुक है। कलर्ड बुक में आप देख सकते हैं कि जिस तरह से आप देख रहे हैं कि इसमें ये सारी Diagrams दी हुई हैं और साथ साथ आपको पॉइंट्स बना के दिए हुए हैं, बुलेट्स बना के दिए हुए हैं ताकि टॉपिक आपके पास अच्छी रिटेंशन में रहे। इसके अलावा सब कुछ उसके एग्जांपल्स उसको है हेडिंग बना के ही दिया गया है। इसके अलावा फ्लो चार्ट्स भी ऐड किए गए हैं। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं स्टूडेंट सबसे पहले इसकी उसके बारे में कि इसमें कौन कौन से टेबल ऑफ कंटेंट क्या है इस बुक का, जो कि हमें मतलब लेनी चाहिए, किस तरह से क्या इसमें कौन कौन से टॉपिक की रिक्वायरमेंट है और क्या कुछ दिया हुआ है। तो इसके बारे में हम बात कर लेते हैं, इसके टेबल ऑफ कंटेंट के बारे में आज बात करते हैं। तो स्टूडेंट्स इसमें हम बात करें तो इसमें सेल के बारे में देख लें, ये सारा इसमें दिया हुआ है, नर्व एंड मसल्स हैं, ब्लड है, हार्ट सर्कुलेशन है। अब स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर के जो MBBS के स्टूडेंट्स होते थे वो उनको DPT के, MBBS, BDS, उनको सबसे ज़्यादा जो इशू आता था गाइटन में ये सर्कुलेशन बहुत अच्छा नहीं लिखा हुआ, काफ़ी बड़ा लेंथी कर के लिखा हुआ है, इसमें से हमने कौन सी चीज़ें करनी है, किस तरह से करनी है, तो ये इश्यूज़ होते थे। तो इन इश्यूज़ को देखते हुए ये सारी इस पे बुक पे काम किया गया है। इसमें स्टूडेंट्स ये भी आप देख सकते हैं कि इसमें अगर आप इस बुक को ले लेते हैं तो इसमें आपको सर्कुलेशन की और इसके अलावा आपको ये जो, अ, उसमें second ईयर में स्टूडेंट फेस करते हैं नर्वस सिस्टम के हवाले से, वो भी आपको फेस नहीं करना पड़ेंगी, वो आप इसी बुक से ही सब कुछ कर सकते हैं। इसमें ये सब कुछ सर्कुलेशन के टॉपिक्स हैं, एंडोक्राइनोलॉजी है, रेस्पिरेशन है, रिप्रोडक्शन है। इसके अलावा हम बात करते हैं स्टूडेंट्स, इसमें आ जाती है स्पेशल सेंसेस के टॉपिक्स आ जाते हैं, नर्वस सिस्टम आ जाता है। नर्वस सिस्टम को प्योर एक डिफाइन किया गया, यहाँ पे देखें कि इसमें वो सेंसरी पोर्शन को दिया गया और इसके अलावा मोटर पोर्शन को हेडिंग बना के दिया गया है एक सेपरेट टॉपिक की। इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको रीनल सिस्टम मिलता है, इसके अंदर स्किन एंड टेम्परेचर का है, डीप सी एंड एविएशन है, जीआईटी है, उसके बाद स्पोर्ट्स फिजियोलॉजी है, DPT का पोर्शन है। तो स्टूडेंट्स आज हम इसमें बात कर लेते हैं कि इस बुक का मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि इसमें Diagrams ऐड किए हैं, कलर बुक है, इसमें आप देख सकते हैं मैं रैंडम पेजेस को टर्न कर रहा हूँ ताकि आप इसको आइडिया ले सकें और आपको पता चल सके कि ये किस तरह की बुक बनी हुई है। इसमें देख रहे होंगे स्टूडेंट्स आपको ये हेडिंग्स मिल रही होंगी, साथ साथ आपको Diagrams भी मिल रही होंगी, इसके अंदर आपको फ्लो चार्ट्स मिल रहे होंगे, टेबल्स मिल रहे होंगे, ये सारी चीज़ें इसमें स्टूडेंट्स ऐड की गई है। अब जिस तरह से ये कार्डियक साइकिल है तो उसके आपको कार्डियक साइकिल की ये डायग्राम भी यहाँ पे मिलेगी, उसके इवेंट्स मिलेंगे, क्या उसके ड्यूरेशन मिलेगा, ये सब कुछ आपको हेडिंग के साथ मिलेगा। और इसके अलावा सबसे बड़ी जो चीज़ है स्टूडेंट्स इसमें यह है कि इसमें बुलेट्स बने हुए हैं जिससे रिटेंशन अच्छी होती है। इसके अलावा हम बात करते हैं इसी बुक के अंदर ही बाकी ये सारे के सारे रैंडम टॉपिक्स हैं स्टूडेंट्स, आप इसको देख सकते हैं। ये सारा का सारा इसमें टेबल भी दिए हुए हैं, गाइटन के कुछ टेबल्स हैं जो गाइटन से लिए गए हैं वो भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स ये सारे वेल ऑर्गेनाइज्ड बुक है, तो आप इसको लाजमी लें। और ये फिरदौस से बहुत अच्छी बुक है, फिरदौस से अच्छी लिखी हुई है और आप इसको पढ़ें। इसमें सब कुछ दिया हुआ है, हर चीज़। ये आपके M C Qs, S C Qs भी अटैम्प्ट कराएगी, सब कुछ कराएगी। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स, इसमें जो एक और फीचर था वो ये फीचर है कि इसमें स्टूडेंट्स एम सी क्यूज़ भी दिए हुए हैं। हर चैप्टर के, हर यूनिट के एंड पे एम सी क्यूज़ भी दिए हुए हैं जो कि किसी भी बुक में नहीं है। ये आप एम सी क्यूज़ देख सकते हैं, हर यूनिट के एंड पे दिए हुए हैं। जिसमें आपको सारे के सारे अच्छे वाले एम सी क्यूज़ मिलेंगे जो आपके प्रॉफ में भी आते हैं, तो इसको भी आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, ये आपको हेल्प कर सकते हैं। ये सारे के सारे इसी में एम सी क्यूज़ दिए हुए हैं। तो इसके अलावा हम स्टूडेंट्स बात करते हैं कि इसमें Diagrams सब कुछ आप देख सकते हैं। बाकी सारे के सारे टॉपिक्स वेल ऑर्गेनाइज्ड हैं, कोई चीज़ इसमें कमी बेशी नहीं है। और साथ में बुलेट्स और ये सारे बोल्ड करके लेटर को लिखा गया है ताकि ये आपको अच्छे से याद हो सकें। और दूसरा ये आप देख सकते हैं रैंडम टॉपिक्स हैं, इसमें कलर्ड और सब कुछ आप देख सकते हैं कि किस किस तरह से आपको ये कलर्ड बुक नज़र आ रही है। और इसके अलावा कौन कौन सा टॉपिक किस तरह से आपके सामने एक्सप्लेन किया गया है। तो ये आप स्टूडेंट सारा का सारा पोर्शन देख सकते हैं इसके अंदर। और स्टूडेंट्स इसमें से आप लाजमी लें, ये बुक फ़िलहाल डिस्काउंट प्राइस पे चल रही है, लेकिन ये तक एंड हो जाएगा डिस्काउंट प्राइस। और ये अपनी Pool To UHS team की तरफ से ही है, तो आप इसको देख सकते हैं और ले भी सकते हैं। आर्डर करने के लिए आप Pool To UHS Official team को ही इनबॉक्स कर सकते हैं इसके लिए। अदरवाइज़ ये मार्केट में अवेलेबल है, आप मार्केट से भी ले सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। फर्दर इसके लिए कोई सजेशंस हो, कुछ हो, तो आप इसमें नंबर लिखा हुआ है, आप उस पर भी इनबॉक्स कर सकते हैं। वहाँ से हम आपकी क्वेरीज जो भी होंगी, क्वेश्चंस होंगे, हम उसको इसको अपडेट भी कर सकते हैं फर्दर। तो स्टूडेंट्स I hope so आपको ये सारी बुक देख ली होगी, आपको बुक, बुक अच्छी भी लगी होगी। उम्मीद है कि आप कोऑपरेट करेंगे। और ये सिर्फ आपके लिए ही बनाई थी ताकि आपको पता हो। और स्टूडेंट्स इसकी जो बुक प्राइस है इस वक्त वो अलेवन नाइन फाइव है, वन वन नाइन फाइव। तो लेकिन ये आपको डिस्काउंट के साथ बुक शॉप्स में मिल जाएगी। अदरवाइज़ Pool To UHS team की तरफ से आप डिस्काउंट के ज़रिए आप आर्डर प्लेस कर सकते हैं। आर्डर प्लेस करने के लिए ये इसका नंबर दिया गया, आप इस नंबर पे भी मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, तो आपको इस आर्डर प्लेस हो जाएगा। Thank you so much students. आप में से जो भी चैनल पे न्यू है काइंडली सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि अगली आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं वो आपको मिलती रहें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।